अस्सलाम वालेकुम जी। सो लास्ट लेसन में हम लोग कंटेंट अवेयर टूल को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे थे। सो uh, इस लेसन में मज़ीद टूल्स को देखते हैं, that is the patch tool या हीलिंग ब्रश टूल। ठीक है, इन दोनों टूल्स को देखते हैं। तो patch tool की तरफ जाते हैं। तो मैं patch tool की सिलेक्शन कर रहा हूँ और इसमें आपको यहाँ पे कुछ ऊपर थोड़ी सी डिफरेंट सेटिंग्स नज़र आएंगी, जो कि एक सोर्स है और एक डेस्टिनेशन है। ठीक है, तो इस वक्त मैंने सोर्स पे चेक किया हुआ है और हम लोग किसी और image को ओपन करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास ये image है और ये लैपटॉप की बैक साइड पे आपको एसर का लोगो नज़र आ रहा है। तो इसके साथ प्ले करके देखते हैं कि how the patch tool will work. तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे एक या तो ये लोगो लेस हो, क्योंकि हम इसको अपनी एक फॉर एग्ज़ाम्पल एक ऐसी वेबसाइट पे यूज़ करना चाह रहे हैं जहाँ पे हम नहीं चाहते कि हम इस कंपनी को एडवर्टाइज़ करें या इसको प्रमोट करें। तो हम हमें image पसंद है तो हम इस image को बगैर इस लोगो के यूज़ करना चाह रहे हैं। तो उसके लिए जी हम इस लोगो को रिमूव करते हैं और इसके बहुत सारे मेथड्स हैं, लेकिन हम यहाँ पे patch tool का इस्तेमाल करेंगे। तो इसको हम एक ऑप्शन बता रहे हैं इस टूल को कि आपने जो सोर्स है, for example this is the source, इस सोर्स को, इस सोर्स के पिक्सल्स को रिप्लेस कर देना है डेस्टिनेशन के पिक्सल्स के साथ। ठीक है, यहाँ पे हम इसको ये चीज़ बता रहे हैं। अगर मैं इस ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे हम उसको ये बताएंगे कि अगर मैं सोर्स की सिलेक्शन करता हूँ तो डेस्टिनेशन के पिक्सल्स को रिप्लेस कर दे सोर्स के पिक्सल्स के साथ। लेकिन हम इसको रिमूव करना चाह रहे हैं तो मैं सोर्स को सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे इस लोगो की सिलेक्शन करते हैं और इसके बाद इसको मूव करते हैं एक नई लोकेशन के ऊपर। तो ये जैसे जैसे आप इस सिलेक्शन को मूव कर रहे हैं तो रिज़ल्ट आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो जहाँ पे आपको लगे कि बेहतर रिज़ल्ट है वहाँ पे इसको आप रिलीज़ कर दें और ये थोड़ा सा मज़ीद पिक्सल्स को भी अंडरस्टैंड करेगा। जैसा कि हम कंटेंट अवेयर में देख रहे थे कि जब हम पिक्सल्स को मूव करते हैं या उसको एक्सटेंड करते हैं तो वो डेस्टिनेशन पे जाके आसपास के पिक्सल्स को अंडरस्टैंड करता है। तो बिल्कुल ऐसे ही ये डेस्टिनेशन के पिक्सल्स को भी यहाँ पे देख रहा है और सोर्स के पिक्सल्स को भी देख रहा है। तो इसकी कोशिश है कि यहाँ से जो पिक्सल्स मूव कर रहे हैं इस लोकेशन के ऊपर उसको एडजस्ट किया जाए इस इन्वायरमेंट के अंदर। तो मैं यहाँ से कंट्रोल डी प्रेस कर रहा हूँ, इसको डी सेलेक्ट करते हैं, इसको जूम आउट करके देखते हैं। Now you have no logo, लेकिन यहाँ पे अगर आपको मज़ीद नज़र आता है कि yes there are some pixels जो कि uh, थोड़े से डार्क हैं, तो मैं इसकी सिलेक्शन करता हूँ और इसको मूव कर लेता हूँ।
इस जगह पे, ठीक है। इसको जूम आउट करके देखते हैं। Now you have better results, ठीक है जी। अ, तो कुछ इस तरह से आप अपने पिक्सल्स को रिप्लेस कर सकते हैं दूसरे पिक्सल्स के साथ, ठीक है। एक किसी और image के ऊपर आते हैं, ठीक है जी। ये हमारे पास एक बड़ी ओल्ड image है और यहाँ पे आपको बहुत सारे स्पॉट्स नज़र आ रहे हैं, तो हम इन स्पॉट्स को रिमूव करना चाहते हैं। तो यहाँ पे भी आप patch tool का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इन पिक्सल्स की यहाँ से सिलेक्शन करता हूँ और इसको मैं मूव कर लेता हूँ एक नए डेस्टिनेशन के ऊपर, ठीक है। इन पिक्सल्स की भी सिलेक्शन करता हूँ, इसको यहाँ पे मूव कर लेता हूँ। इसके अलावा आपको यहाँ पे कुछ पिक्सल्स नज़र आ रहे हैं, इन पिक्सल्स की सिलेक्शन करते हैं और इसको यहाँ पे मूव कर लेते हैं, ठीक है। तो ये डेस्टिनेशन के पिक्सल्स को भी अंडरस्टैंड कर रहा है और सोर्स के पिक्सल्स को भी अंडरस्टैंड कर रहा है। तो कुछ इस तरह से आप patch tool का इस्तेमाल कर सकते हैं। और किसी और ऑप्शन के ऊपर आते हैं जहाँ पे हम उसके डेस्टिनेशन को इस्तेमाल कर सकें। फॉर एग्ज़ाम्पल हम वापस इसी image के ऊपर आते हैं और हम इस लोगो को एक्सटेंड करना चाहते हैं, तो ये काम आप कंटेंट अवेयर से भी कर सकते हैं। अगर मैं डेस्टिनेशन से करूँ और मैं इसकी सिलेक्शन करता हूँ यहाँ से, ठीक है, और इसको मैं मूव करता हूँ एक नई लोकेशन के ऊपर और इसको सिलेक्शन में जाके इसको कंट्रोल डी कर देते हैं। तो ये आपके पास कुछ रिजल्ट्स हैं। अब अगर हम कंटेंट अवेयर की बात करें तो कंटेंट अवेयर के अंदर इसने थोड़ा सा हमारे पिक्सल्स को डिस्टॉर्ट कर दिया था, आ, लेकिन वहाँ पे एडवांटेज ये था कि हम अपने पिक्सल्स को रीसाइज़ कर सकते थे। यहाँ पे patch tool के अंदर हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है कि अगर हम उसको एक्सटेंड कर रहे हैं तो हम अपने पिक्सल्स को रीसाइज़ कर सकें, लेकिन एग्जैक्टली इसने हमारे उन्हीं पिक्सल्स को एज इट इज़ मूव कर दिया नई लोकेशन के ऊपर और इन पिक्सल्स को ख़राब नहीं किया। तो ये एडवांटेज है, अगर आप एज इट इज़ चीज़ों को मूव करना चाहते हैं एक नई लोकेशन के ऊपर तो आप इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, patch tool डेस्टिनेशन का। और अगर आप अपनी चीज़ों को रीसाइज़ करके प्लेस करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली फिर कंटेंट अवेयर का इस्तेमाल करें, ठीक है जी। So this is how you can make use of the patch tool. So next lesson में हीलिंग ब्रश टूल और स्पॉट हीलिंग को देखते हैं और उसके बाद आगे मूव करते हैं। See you in the next lesson. Thank you so much.